नमस्कार। सो, हम लोग लास्ट लेक्चर में यहाँ पे रुके थे जो कि मैं भुज का डैमेज दिखा रहा था। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा देखते हैं कि इसमें स्ट्राइक स्लिप का क्या सिग्नेचर्स हम लोग देख पाएँगे सरफेस पे। तो ये बात हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। तो सरफेस एक्सप्रेशन जो है ये एक फोटोग्राफ है आपका nineteen seventy nine imperial fault earthquake का यूएस में जिसमें आप देख सकते हैं कि ये डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे इसके अलोंग हुआ था करके। और ये काफ़ी साफ नज़र आ रहा है क्योंकि हमारे पास जो एग्रीकल्चरल फील्ड से जो मेड बनी हुई है खेतों में, वो आपकी डिस्प्लेस हुई है। तो ये वाला पोर्शन आपका इधर गया है और ये ऐसे आया है, तो ये हमारा हो जाएगा right lateral strike slip fault. इसके बारे में आगे भी बात करते हैं, इस तरह के क्या एविडेंस हम लोग देखेंगे इसमें करके। तो जनरली ये देखा गया है कि स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट जब होता है वो आपका वो सीधा एक एक लाइन में नहीं होता, एक जोन होता है करके। तो कभी-कभी जो है आपका ये इस तरह से जाएगा या तो फिर ये यहाँ पे आगे बढ़ेगा करके। तो अगर ये इस तरह से अगर फॉल्ट्स जो हैं जिसको हम लोग कहते हैं स्टेप ओवर, तो अगर ये इस तरह से बन रहे हैं तो अगर ये मूवमेंट अगर इसमें राइट लैटरल मूवमेंट है अगर मान लें, तो हम लोग को ये राइट लैटरल इस तरह से है ये, या तो ये तो लेफ्ट लैटरल अगर हम लोग देखें इसको यहाँ से तो ये राइट लैटरल हो गया। कहीं से भी खड़े होके आप देखेंगे तो वो सेम सेंस ऑफ मूवमेंट होगा करके। तो ये भी राइट लैटरल है आपका, ये मूवमेंट भी ऐसे हो रहा है करके यहाँ पे, सॉरी ये है आपका, तो यहाँ पे भी ये मूवमेंट ऐसे हो रहा है, ये इसका मूवमेंट ऐसे जा रहा है, यहाँ पे भी ये मूवमेंट ये है, ये है करके। तो ये क्या किस तरह के फीचर्स यहाँ पे बनेंगे करके। तो अगर ये पोर्शन जो है आपका यहाँ से ये स्टेप ओवर हो रहा है यहाँ से, तो ये पोर्शन जो है इसमें आपका ये पार्ट है, ये इस तरफ मूव कर रहा है और ये इस तरफ मूव कर रहा है, तो ये एक्सटेंशन हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोग जनरली देखते हैं कि ये एक डिप्रेशन बनेगा जिसको हम लोग कहते हैं सैग पॉइंट्स। और यहाँ पे क्या हो रहा है, ये पोर्शन में आपका जो है ये दोनों तरफ से दबाव पैदा हो रहा है, तो यहाँ पे आपका प्रेशर रिज बनेगा। तो ये चीज़ें हम लोग ध्यान में रखें। और ये ज़्यादातर जो है एक लीनियर वैली बनाता है यहाँ पे। जब भी इस तरह का स्ट्राइक स्लिप का मूवमेंट होगा लीनियर वैली होगी, और उसके साथ साथ जो हम लोग देख रहे हैं कि स्ट्रीम ऑफसेट्स होंगे आपके। सो ये स्ट्रीम ऑफसेट्स जो हैं ये भी एक काफ़ी प्रोमिनेंट एविडेंस हम लोग लेके चलते हैं करके।
तो ये हमारे पास लीनियर वैली बनेगी और शटर रिज जो है, अगर ये ऑब्लिक स्लिप हो रहा है तो ये आगे एक रिज की तरह बनता है जो कि प्रेशर रिज भी कहा जाता है, वो बनेगा। ऑफसेट ऑफ ड्रेनेज होगा यहाँ पे और सैग पॉन्ड्स बनेंगे। तो ये मेन क्राइटेरियाज हैं या तो एविडेंस हैं जिसको हम लोग ध्यान में रखते हैं जब हम आइडेंटिफाई करते हैं करके। तो एक तो ये स्टेप ओवर वाली जो है चीज़, ये आप ध्यान में रखेंगे तो इससे थोड़ा सा आपको आइडिया मिलेगा। मैं इसको वापस एक बार बना देता हूँ तो आपके लिए आसान होगा समझना करके। तो मान लीजिए कि आपके पास ये एक मेन फॉल्ट है और आपका जो है ये स्टेप ओवर हो रहा है यहाँ से, ये ये हम लोग इसको कहेंगे ये क्योंकि ये स्टेप ओवर इधर हुआ और दूसरा एक स्टेप ओवर आपका यहाँ पे बन रहा है करके। तो ये हम लोग अगर मान लीजिए कि यहाँ पे खड़े होके देख रहे हैं या तो यहाँ खड़े हैं कहीं पे भी करके, तो ये हमारा राइट स्टेप ओवर हुआ, ये हमारा राइट स्टेप ओवर है और ये हमारा लेफ्ट स्टेप ओवर है करके। तो इसमें अगर मूवमेंट जो हमारा है जिस तरह से हम लोग बता रहे थे, मैं बता रहा था कि आगे कि ये आपका राइट लेटरल मूवमेंट है, ये लेफ्ट लेटरल है, यहाँ पे ये लेफ्ट ब्लॉक जो है आपका आपकी तरफ आ रहा है करके। तो अगर हम लोग इसको लाइट राइट भी कर रहे हैं तो कोई कोई इश्यू नहीं है इसमें। अगर हम लोग इसको करते हैं तो राइट का और लेफ्ट में उसी तरह से हमारे वो बनेंगे करके। तो ये जो ब्लॉक है हमारे पास, ये राइट जो है हमारी तरफ आया और लेफ्ट हमारे से दूर गया, तो ये आपका राइट लेटरल स्ट्राइक स्लिप है। तो इसमें जो है हमारे पास जो डिफॉर्मेशन होगा वो इसी हिसाब से होगा। तो यहाँ पे क्या है, ये दो एरिया के बीच में दबाव बनेगा और यहाँ पे जो है ये ये भी क्योंकि ये स्टेप ओवर यही दिख रहा है तो ये आपके भी यहाँ पे भी ये दबाव बनेगा। और मान लीजिए कि ये यहाँ पे आ रहा है करके, तो अगर मैं इसको अच्छे से बनाता हूँ, एक बार और बना के दिखाते हैं हम लोग। तो अगर ये देखें तो ये हमारा ये लेफ्ट स्टेप ओवर है, यहाँ पे ये फॉल्ट आया, इसके बाद ये ये इस तरफ जंप किया लेफ्ट स्टेप ओवर। तो अगर इसके बीच में हम लोग देखें तो यहाँ पे कंप्रेशन होगा, तो यहाँ पे ज़्यादातर आपका जो बनेगा वो प्रेशर एज बनेगा यहाँ पे। और अगर यहाँ ये हम लोग लेते हैं कि फॉल्ट यहाँ से चल रहा था और इसका मूवमेंट भी जो है ये इस तरह का है जो कि राइट लेटरल है, तो इस पोर्शन में हमारा जो है ये एक्सटेंशन हो गया, तो यहाँ पे हमको ज़्यादातर जो है सैग पॉइंट्स मिलेंगे करके। तो ये आ, कुछ चीज़ें हैं जो कि हम लोग ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा जो स्ट्रीम ऑफसेट्स हैं और उसके बारे में हम लोग देखेंगे करके। तो अगर स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट्स हैं तो राइट लेटरल क्या है, और राइट लेटरल को ये भी कहा गया है डेक्स्ट्रल मूवमेंट, ये राइट लेटरल के लिए है, और लेफ्ट लेटरल के लिए है आपका सिनिस्ट्रल मूवमेंट। तो अगर इसको अगर हम लोग उस देखते हैं कि आपके पास अगर मान लीजिए कि कोई रेल ट्रैक है, कोई भी स्ट्रक्चर है सरफेस पे, तो वो किस तरह से दिखेगा। तो लेफ्ट लेटरल में लेफ्ट ब्लॉक जो है वो आपकी तरफ आया और राइट जो है वो आपके आपसे दूर गया।
और राइट लैटरल में जो कि डेक्स्ट्रल है उसमें आपके पास राइट ब्लॉक आपकी तरफ गया और लेफ्ट ब्लॉक आपसे दूर गया करके। तो ये चीज़ें हमको ध्यान में रखनी और ये कहीं से भी देखें, अगर आप यहाँ पे खड़े हैं तो भी आपके पास ये राइट लैटरल होगा, लेफ्ट लैटरल होगा, और अगर यहाँ पे भी खड़े हैं और उसको देखेंगे स्ट्राइक के अलोंग तो ये भी आपका लेफ्ट, और इसी तरह से आपका ये डेक्स्ट्रल मोमेंट भी इसी तरह से दिखेगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखें कि राइट लैटरल जो है उसको डेक्स्ट्रल मोमेंट कहते हैं और लेफ्ट लैटरल को आपका सिनिस्ट्रल मोमेंट कहते हैं। और ये कुछ एक स्केच दिखाया गया है जहाँ पे स्ट्रीम ऑफसेट दिखा रहे हैं कि यहाँ से स्ट्रीम आई, फिर ये ऑफसेट हुआ यहाँ पे, तो जोन ऑफ फॉल्टिंग है और यहाँ पे आपका शिफ्ट हो रहा है। तो ये टिपिकल एक राइट लैटरल स्ट्राइक स्लिप बताता है करके। ये एक एग्जाम्पल है जो कि मैंने पहले भी बताया है। ये 1906 में जो ये भूकंप आया था, सैन फ्रांसिस्को अर्थक्वेक है, उसमें ये फेंस मूव किया था। तो अगर इसको हम लोग देखते हैं तो ये आपकी यहाँ से फॉल्ट लाइन है, तो ये ये पार्ट है, ये आपका ये मूव किया है और ये इधर मूव किया है, तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट लैटरल हो जाएगा आपका। इसी तरह से यहाँ पे भी दिखाया गया है जहाँ पे सैग पॉइंट्स बन रहे हैं, और तो ये ऑफसेट ऑफ स्ट्रीम्स भी हम लोग ले रहे हैं, लीनियर वैलीज भी ले रहे हैं, कंसिडर कर रहे हैं। तो ये आइडेंटिफाई जब करते हैं हम लोग सरफेस से सैटेलाइट डेटा से, तो हम लोग ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हैं करके। तो नॉर्मल फॉल्ट और रिवर्स फॉल्ट के बारे में मैंने बताया कि वो आपको एक सिर्फ जनरली एक स्कार्प दिखाई देगा यहाँ पे, लेकिन इसमें जो स्ट्राइक स्लिप होगा तो नॉर्मल फॉल्ट में दोनों में मोर और लेस सिमिलर आपको सरफेस एक्सप्रेशन दिखाई देंगे करके। क्योंकि अगर मान लीजिए कि हमारे पास ये ब्लॉक मूव किया है करके, ये ये हमारा सर ये है, तो ये अगर मूव किया है तो ये रिवर्स फॉल्ट का स्कार्प होगा। और इसी तरह से अगर हम लोग इसको देखें तो नॉर्मल फॉल्ट में भी जो हमारा है वो इसी तरह का स्कार्प नज़र आएगा करके। ये अगर नॉर्मल फॉल्ट है, ये ब्लॉक अगर नीचे जा रहा है तो भी इस तरह का स्कार्प नज़र आएगा। लेकिन स्ट्राइक स्लिप में हमारे पास जो है वो स्ट्रीम ऑफसेट्स होंगे आपके इस तरह से, और फिर सैग पॉइंट्स बनेंगे आपके डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा स्टेप ओवर हो रहा है करके, उस तरह से सैग पॉइंट या तो प्रेशर रिजेस बनेंगे, वो हमको ध्यान में रखना है। ये एक एग्जाम्पल है बड़ा ख़तरनाक जो हम कहेंगे in terms of the earthquake, very dangerous fault on the earth surface San Andreas fault system, जिसमें आपको ये फॉल्ट स्कार्प भी नज़र आ रहा है यहाँ पे, और ये स्ट्रीम ऑफसेट्स भी आप देख रहे हैं। ये सबसे ज़्यादा ऑफसेट बड़ा स्ट्रीम का है जो कि आपका यहाँ पे दिख रहा है। और इसी तरह से छोटे-छोटे ऑफसेट्स भी हैं, तो ये ऑफसेट्स जो हैं ये यंगर डिस्प्लेसमेंट दिखा रहे हैं, और ये जो है ये क्यूमुलेटिव डिस्प्लेसमेंट दिखा रहा है, यानी एक से ज़्यादा अर्थक्वेक में ये मूव किया है करके।
तो ये चीज़ें जो हैं हम लोग ध्यान में रखेंगे। सो फॉर एग्जांपल हम लोग को क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है अगर स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट के बारे में हम लोग को जानकारी लेनी है और उसको आइडेंटिफाई करना है, तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे ऑफसेट ऑफ स्ट्रीम्स आपका है और ऑफसेट ऑफ रिजेस, क्योंकि जो भी सरफेस पे लैंडफॉर्म होगा वो डिस्प्लेस होगा, formation of linear valleys, sag ponds और आपका शटर एंड प्रेशर रिजेस। तो ये चीज़ें हम लोग अपने बैकपैक में लेके चलेंगे जब हम लोग को आइडेंटिफाई करना है करके, तो टिपिकल स्ट्राइक स्लिप के लिए है करके। एक एग्जाम्पल और है जो कि मैं यहाँ पे चर्चा में लाना चाहूँगा, वो है आपका कि अगर मान लीजिए कि हमारे पास कोई डिफॉर्मेशन पहले हुआ था और उसका ट्रेस हमने आइडेंटिफाई नहीं किया, तो बहुत बड़े चांसेस हैं कि हम उसको भूल जाएंगे और उसके ऊपर ही कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर देंगे। तो इसीलिए अब जो पिछले 10 या 20 वर्षों में जो है ये स्टडीज़ की जा रही है, जापान में है, यूएस में है, अभी इंडिया में भी हो रही है, तो ये ज़रूरी है कि हम एक एक्टिव फॉल्ट एटलास बनाएं हमारे लिए। और वो एटलास जो है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, हालांकि आजकल डिजिटल का ज़माना है तो डिजिटल के माध्यम मतलब उसके मीडियम से हम लोग उसको लोगों तक पहुंचाएं और जो भी यूज़र्स हैं, टाउन प्लानर्स हैं या पॉलिसी मेकर्स हैं, वो इसको इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे ये एग्जांपल इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये उन अठारह सौ इक्यावन, एटीन नाइन्टी वन में, इसको ठीक कर लेना, ठीक है। तो यहाँ एक एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ कि 1891 में नोबी अर्थक्वेक आया था, वो जापान में था, वो जो कि जिसका मैग्नीट्यूड 8 था, और उसमें ये सरफेस रप्चर आया था। ये वाला आपका जो है ये सरफेस रप्चर है आपका। तो ये फोटोग्राफ जो है ये 1893 में जो है कोटो करके थे, उन्होंने ये फोटोग्राफ लिया। अब आगे देखते हैं कि इसमें हुआ क्या करके। तो ये फोटोग्राफ का रेजोल्यूशन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, फिर भी ये देखेंगे फिर एक बार ये पहले एक फ़ोटोग्राफ लिया गया था, ये नाइनटीन ना एटीन नाइन्टी थ्री में था, लेकिन उससे पहले का एक शिको ने फ़ोटोग्राफ लिया था इसका रप्चर का। तो ये रप्चर है आपका, और ये सेम फ़ोटोग्राफ बाद में भी लिए गए हैं दूसरे जियोलॉजिस्ट ने, तो वो भी हम लोग देखते हैं। लेकिन हमारी जो यादाश्त है वो कितनी कमज़ोर होती है वो इस बारे में बताएंगे, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे करके। ये फ़ोटोग्राफ लिया गया 1969 में, ओकाडा करके थे, उन्होंने लिया करके। तो आप देखेंगे कि इस ये ये आपका जो एरो दिखाया गया है ये आपका फॉल्ट ट्रेस है आपका।
और पीछे जो पर्वतीय श्रृंखला दिख रही है एटलीस्ट इसको तो हम लोग मैच कर पा रहे हैं, ये है आपके आपके ये कलर्ड फोटोग्राफ में है और ये वाला जो ये हिल ये वाला ये है करके। तो इसमें लोगों ने यहाँ पे रोड बन गई अब तो करके, और ये जो है ये फॉल्ट ट्रेस है करके। आगे देखें क्या होता है करके। तो प्रेजेंट कंडीशन जो है, ये प्रेजेंट कंडीशन हम फिर से दस दस साल पहले की बात करते हैं, दस पंद्रह साल उससे ज़्यादा की हम लोग बात कर रहे हैं करके। तो 1974 में ये जो और कंस्ट्रक्शन यहाँ पे आना शुरू हुआ, लेकिन 1974 में अभी भी जापान का है ये पूरा। तो जापान तो हम लोग कहते हैं कि बहुत ही आधुनिक देश है, तो वहाँ पे भी इस तरह की गलतियाँ की गई हैं करके। तो फॉल्ट ट्रेस अगेन यहाँ पे मार्क किया गया है, आपके पास ये है, दो एरो दिखा रखे, तो फॉल्ट जो है आपके यहाँ से कहीं से आपका जा रहा है करके। तो रोड बनी और हाईवेज भी बनना शुरू हुए इसके अलोंग। और फिर क्या हुआ कि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन भी कर दिया, और ये जो आपका जो घर बना या तो जो भी स्ट्रक्चर बनाए गए ये एग्जैक्टली फॉल्ट के ऊपर बना दिया गया। अब ये हो रहा है 1991 में, तब तक इनके पास ज़्यादा इसकी एक्सरसाइज मतलब नहीं की गई थी, इसका सर्वे नहीं किया गया था। सर्वे जो जापान में शुरू हुआ वो हुआ 1995 के बाद। ये जो था आपका कोबे का अर्थक्वेक था। कोबे के अर्थक्वेक के बाद ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट हुई और उसके बाद इस तरह के कंस्ट्रक्शंस को रोका गया करके। तो ये एक एग्जाम्पल है जो कि मैं आपको बताना चाह रहा था कि जिसमें हमारी यादाश्त जो है वो बहुत कमज़ोर होती है और हम इन चीज़ों को बहुत जल्दी भूल जाते हैं करके। अब आ रहा है हम लोग नॉर्मल फॉल्ट के बारे में थोड़ा सा देख लें, जो कि हमने रिवर्स फॉल्ट के बारे में और स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट के बारे में देखा। नॉर्मल फॉल्ट में ज़्यादातर जो है वो आपका ब्लॉक जो है वो डिप प्लेन के ऊपर है, फॉल्ट प्लेन के ऊपर है, वो नीचे जाता है करके, that is what hanging wall है। तो ये one of the best example है आपका ऊतक का, जहाँ पे आपका नॉर्मल फॉल्टिंग हो रही है और उसके साथ साथ डिफॉर्मेशन भी हुआ है और सरफेस पे इस तरह से कुछ नज़र आ रहा है। ये हैंगिंग वॉल जो है ये आपके नीचे गई, ये फुटवॉल दिखाया है और सरफेस एक्सप्रेशन कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा। ये एक एग्जाम्पल और है जो कि अब नॉर्मल फॉल्टिंग का है करके, यहाँ से फॉल्ट पास हो रहा है और ये डिस्प्लेसमेंट है, ये आपका नॉर्मल फॉल्टिंग का। ये ब्लॉक जो है ये वाला और ये वाला सरफेस एक ज़माने में सेम था करके, ये भी आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे ये नॉर्मल फॉल्टिंग हुआ है करके। तो मैं जो बात कर रहा था कि अगर मान लीजिए कि ये फ्यूचर में इरोड हो जाएगा तो ये प्रोफाइल कुछ इस तरह से नज़र आएगी आपकी, बहुत सिमिलर जो आपका है। हालांकि फॉल्ट प्लेन यहाँ लगेगा आपका, ये वाला फॉल्ट प्लेन है यहाँ पे, तो ये ब्लॉक जो है आपका नीचे गया है और ये आपका फुटवॉल है करके, और ये हैंगिंग वॉल हो गया आपका।
तो ये भी कुछ एक पहले बात कर चुके हैं हम आगे, तो आगे बढ़ते हैं इसमें। अब एक्सटेंशनल टेक्टोनिक्स में यूजुअली ये देखा गया ऑन लार्जर स्केल अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो है वो कॉम्बिनेशन होगा। जिस तरह से हम लोग बात कर रहे थे कि जो कॉम्प्रेशनल टेक्टोनिक है, अगर कॉम्प्रेशनल टेक्टोनिक की बात करते हैं तो हमारे पास एक कॉम्बिनेशन जो था वो था आपका एंटीक्लाइन एंड सिंक्लाइन। लेकिन एक्सटेंशनल में क्या होगा, हमारे पास दो होगा, वो होगा ग्रैबन एंड हॉस्ट कहते हैं। और ये अमूमन बात की गई है कि जो हॉस्ट है वो पोर्शन ऊपर गया है और जो ग्रैबन है वो पोर्शन नीचे आया है। That is relative movement हम लोग बात करते हैं अलॉन्ग the fault, मतलब ये फॉल्ट्स हैं आपके पास तो अगर इसके अलोंग गया है। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि हॉस्ट जो है वो ऊपर नहीं गया, वो स्टेशनरी उसी समय उसी लाइन में रहा, लेकिन ग्रैबन के वजह, ग्रैबन बनने की वजह से जो ब्लॉक्स नीचे गए उसके वजह से आपका वो पोर्शन आपको दिखाई देता है कि ऊपर है। ये हम आगे बताते हैं करके। तो ये हॉस्ट एंड ग्रैबन जो है, ये ग्रैबन जो है डिप्रेशन है और एलिवेटेड पोर्शन को हॉस्ट कहते हैं यहाँ पे करके। तो ये एक जो हॉस्ट एंड ग्रैबन टोपोग्राफी है ये जनरली देखी गई है एक्सटेंशनल टेक्टोनिक एनवायरनमेंट में। तब सिग्नेचर जो है एक्सटेंशनल के, जैसे मैंने कहा कि हॉस्ट है तो ये ब्लॉक जो है इस थ्रोन अप, इसको अमूमन ये माना गया है कि ये ब्लॉक जो है ये ऊपर गया है आपका और ये ब्लॉक जो है नीचे आया है जो ग्रैबन का है करके। तो ये एक डिप्रेशन बनाता है और इस तरह की टोपोग्राफी अगर हम लोग देखते हैं तो ये आपको इस तरह से दिखेगी। लेकिन ज़्यादातर जियोलॉजिस्ट हैं ये मानते हैं कि जो ये आपका हॉस्ट था वो तो अगर इसको हम लोग ले लें, ये अगर आपके पास लेयर्स हैं और या तो रॉक स्टेटस हैं, तो ये जो एलिवेशन था वो तो आपका सेम ही रहा, लेकिन ये पोर्शन आपके नीचे गए। तो ये पोर्शन नीचे जाने की वजह से आपको टोपोग्राफिक वेरिएशन नज़र आता है। तो ये कुछ जियोलॉजिस्ट जो है इस बात को नकारते हैं कि हॉर्स जो है वो अपथ्रोन है, वो अपथ्रोन नहीं है वो लेकिन ग्रैबन है। तो ये एक नॉर्मल फॉल्टिंग के बारे में हम लोग हम लोग देखें टोटल जो है जो इस तरह से कभी बनेगा करके कि हमारा जो ये लेवल था वो सेम रहा, हमारा इस ये लेवल कभी चेंज नहीं हुआ, लेकिन जो ये नीचे ये ब्लॉक जो है वो नीचे गया in in terms of the extension जब हुआ करके। तो टोपोग्राफी अगर सैटेलाइट डेटा से देखेंगे तो कुछ इस तरह की नज़र आएगी, जिसमें ये हॉस्ट, ये ग्रैबन है, ये हॉस्ट है आपके, और ये ग्रैबन इसका कॉम्बिनेशन दिख रहा है करके यहाँ पे हमारे पास। अब आते हैं कुछ बातें कर लें हमारे हिमालय के बारे में, जो कि ओरोजेनिक बेल्ट हम लोग कहते हैं, Himalaya is an orogenic belt, जहाँ पे अभी भी डिफॉर्मेशन चल रहा है, हिमालय की हाइट जो है वो लगातार बदली जा रही है, बदलती है करके। तो देखें इसमें क्या एविडेंस हमने देखे हैं इसमें करके। तो हिमालय का जो है ये हम ऑलरेडी पहले समझा चुके हैं, तो इसलिए मैं ज़्यादा समय नहीं लेंगे, लेकिन मोस्टली जो है हमारे पास जो है इस तरह के ये फॉल्ट लाइंस हमारे पास हैं जिसके अलोंग ये मूवमेंट हो रही है करके।
तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जो हम बताएँ करके आपको। ये एक नॉर्थ वेस्ट हिमालय का एरिया है जिसमें हमने सैटेलाइट डेटा से इसको बनाया है करके लैंडसेट डेटा इस्तेमाल किया था और एसआरटीएम जो है satellite radar topographic mission data जो है वो इस्तेमाल किया है इसमें और इसका एक थ्री डी प्रोस्पेक्टिव व्यू दिया है, जो कि हम लोग, जैसे मैंने पहले कहा कि सैटेलाइट डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस तरह की स्टडीज़ करने में। तो इसमें हमने क्या पाया कि जो एक्टिव डिफॉर्मेशन हो रहा है, जो एक्टिव फॉल्ट्स के अलोंग हो रहा है, सिर्फ वो अर्थक्वेक ही नहीं जनरेट करते हैं बट लैंडस्केप को भी प्रभावित करते हैं करके। तो ये एक एरिया था ऐसा जो कि जिसमें हमारी रिसर्च ने ये बताया कि ये जो पोर्शन है, ये वाला, इसका मैं कलर चेंज करता हूँ तो आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ आएगा। ये जो पोर्शन है इसमें, ये पोर्शन जो है ये करीब इसके अगर टोपोग्राफिक प्रोफाइल हम लेंगे तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अगर यहाँ से हम लोग इसको क्रॉस करें करके तो ये आपको इस तरह से कुछ ये प्लेटफॉर्म नज़र आता है। ये प्लेटू टाइप है एक करके। अगर इसके ऊपर चले गए यहाँ पे तो आपको लगेगा ही नहीं कि आप कोई हिल पे बैठे हैं, बिल्कुल आपको लगेगा कि आप इंडो गैंजेटिक प्लेन में हैं। तो हमारा ये इंटरप्रिटेशन ये रहा कि ये जो सतलज है नदी, ये किसी ज़माने में यहाँ से बहा करती थी और इसका जो हमने ट्रेस आइडेंटिफाई किया ये हमारे एक रिसर्च पेपर में भी है, यहाँ से था। तो ये कर किसी ज़माने में ये यहाँ से बहा करती थी और ये डेवलपमेंट ऑफ फोल्ड जो हुआ उसकी वजह से ये दोनों कनेक्ट हो गए और ये एरिया ने इसको ब्लॉक कर दिया यहाँ पे। तो ये अभी नदी जो है वो यहाँ से बहती है आपके करके। इसी तरह से ब्यास का भी है, वो मैं आगे बताऊंगा आपको। तो ये ना ही सिर्फ अर्थक्वेक्स पैदा करते हैं बट ओवरऑल लैंडस्केप भी बदलते हैं, जिसका प्रभाव जो है हमारी जो सेटलमेंट्स हैं उस पर पड़ता है करके। तो ये कुछ पार्ट है जिसको हम लोग बात कर रहा था और इसके बीच में ये वैली है। तो जो हम लोग बात कर रहे थे एंटीक्लाइन एंड सिंक्लाइन वाला, तो ये आपकी वैली है जो कि यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं। ये सोनदून है, ये सोनदून वैली है यहाँ पे ये वाली, और ये आपका ये वाला जो एरिया है ये कांगड़ा एरिया है पूरा करके। तो अब आते हैं थ्रस्ट फॉल्ट पे, जो कि हम लोग बात कर रहे हैं कंप्रेशनल टेक्टोनिक। हिमालय जो है हमारा कंप्रेशनल टेक्टोनिक्स में ही बना है। तो लो एंगल फॉल्ट अगर होगा, जैसे हमने कहा लो एंगल रिवर्स फॉल्ट जो है, अगर लो एंगल है तो आपका वो हम लोग उसको कहेंगे आपका thrust faults, और that is less than 45 degrees जो है, और ग्रेटर देन 45 डिग्रीज है तो उसको हम लोग रिवर्स फॉल्ट कहेंगे और ये थ्रस्ट फॉल्ट कहेंगे करके इसको। और ये दोनों जो है कंप्रेशनल टेक्टोनिक्स में ही आते हैं करके। ये भी एक एग्जाम्पल है, आप पूरा देख सकते हैं कि लो एंगल फॉल्ट है, यहाँ से जा रहा है और ये पूरे रॉक इसके साथ डिफॉर्म हुए हैं करके।
तो टिपिकल एग्जाम्पल है आपका थ्रस्ट फॉल्ट का करके। और रिवर्स फॉल्ट भी जो है, अगर एंगल ग्रेटर देन 45 डिग्रीज है तो आपका ये रिवर्स फॉल्टिंग है आपका। ये एग्जाम्पल जो हमने ऑलरेडी बताया है आपको, ये 2005 का जो अर्थक्वेक था वो इसके अलोंग आया था और इसका फॉल्ट जो है वो यहाँ से पास हो रहा है और ये जो है आपका ये फॉल्ट का अगर इसकी टोपोग्राफी हम लोग बनाएंगे तो ये कुछ तो इस तरह की आपको दिखेगी। तो ये आपका फुटफॉल है और ये आपकी हैंगिंग वॉल है। तो ये जो हाइट जो बन मिल रही है हमको, ये एक अर्थक्वेक में नहीं है, मल्टीपल अर्थक्वेक्स में बना है करके। तो यही चीज़ आइडेंटिफाई की गई थी और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान को ये बताया गया था कि ये एक्टिव फॉल्ट है और ये आपका फ्यूचर में आपका यहाँ पे अर्थक्वेक आ सकता है और 2005 में ये आया था अर्थक्वेक और वो बताया गया था करीब if I am not wrong 1995 में उनको बता दिया गया था कि इस तरह का आपके यहाँ पे फॉल्ट्स हैं। और इसी तरह से इंडिया में भी हमारे पास काफ़ी इसकी तरह के फॉल्ट्स हैं करके। तो हम लोग और आगे बढ़ते हैं करके हिमालय के बारे में और देखेंगे। तो मैं पहले जो चाहूँगा कि यहाँ के ये, ये बहुत ही आ, हमने डिटेल में यहाँ पे काम किया है, जो कि चंडीगढ़ सिटी है, यहाँ पे काफ़ी फेमस है, वेल प्लान सिटी है। और उसके बाद जो हम लोग कहेंगे कुछ पिंजौर एक जगह है, वहाँ के बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे इस बारे में करके यहाँ पे, और फिर हम लोग यहाँ पे जाएंगे इस बारे में जो ब्यास का मैं कह रहा था वो बात करेंगे करके। तो चंडीगढ़ सिटी जो है हम लोग जो जानते हैं सब कि ये बहुत ही वेल प्लान्ड है करके, है ना। और सिटी है 1947 में इसको प्लान किया गया था और ये फ्रेंच आर्किटेक्ट थे, उन्होंने बनाया था इसको, इसके बाद इसका पूरा डिज़ाइन किया गया था करके। तो ये सवाल ये है कि क्या इसमें उन्होंने जो फॉल्ट है जो कि बिल्कुल पास में बैठा है, जिसको हम लोग कहते हैं हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट, तो ये जो है हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट, क्या इसको कंसीडर किया गया था और इसके बारे में उनको पता था? और जहाँ जो भी मकान वहाँ बनाए गए हैं वो इस हिसाब से बने हैं, तो आंसर है नो, उस हिसाब से नहीं बनेंगे। हालांकि अभी जो कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा आया है वो पंचकुला एरिया में आया है, वो भी उसको भी कंसिडर किया गया है। तो हमारे पास यहाँ पे एविडेंस जो मिले हैं कि 1400 से 1500 की एडी में यहाँ पे मेजर अर्थक्वेक था, ये एविडेंस हमको मिले हैं यहाँ पे। तो प्रश्न था क्या इसमें इसको, इसको कंसिडर किया गया था? उत्तर है ना, नहीं किया गया था। और ये एविडेंस जो हैं ये तो अभी हमने, हमको मिले हैं करके। तो ये जो फॉल्ट है ये काफ़ी पास में है, हार्डली ये जो है अगर हम लोग इसको देखें तो ये डेढ़ से दो किलोमीटर का डिस्टेंस है, जो कि कुछ नहीं है हमारे लिए। ये बहुत ही नज़दीक बैठा हुआ है ये फॉल्ट। तो जब भी ग्राउंड एक्सेलरेशन इस पे होगा वो इस एरिया को प्रभावित करेगा इन फ्यूचर। और ये हमारे पास जो है इसको हमने नाम दिया है, जो फॉल्ट आइडेंटिफाई किया है इसको हमने कहा है चंडीगढ़ फॉल्ट। और ये एक्टिव फॉल्ट है और ये काफ़ी मेन बाउंड्री से लगता है, क्योंकि यही हमारा जो एच एफ टी है, हिमालयन फ्रंटल थ्रस्ट जो है, ये आपका जो है ये प्लेट बाउंड्री को मार्क करता है यहाँ पे। तो ये कुछ मैप है जिसमें तमाम तरीके के हमने जो फॉल्ट्स आइडेंटिफाई किए हैं। मोस्टली ये, ये जो फॉल्ट्स हैं ये थ्रस्ट फॉल्ट्स हैं, लेकिन यहाँ वाला है ये स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट है यहाँ पे करके। तो काफ़ी शॉर्ट डिस्टेंस में इसमें हमने किया है। तो ये एक मैं और भी एक एग्जांपल यहाँ पे मैं शेयर करना चाहूँगा कि ये एक प्रॉक्टर एंड गैम्बल कंपनी है, उनको बड्डी करके एक जगह है, जो कि बड्डी जो है वो यहाँ पे आता है इस एरिया में, ये एरिया में ये बड्डी है यहाँ पे, ये एरिया में इनको फैक्ट्री लगानी है और इनको लगानी फैक्ट्री थी, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट में इन्होंने हमसे भी कुछ इनपुट मांगा कि भाई ये बताइए कि यहाँ पे फैक्ट्री लग सकती है कि नहीं लग सकती है। तो इन्होंने एग्जैक्टली जो था ये हम लोगों का ये मैप जो था फॉल्ट मैप, इसको इस्तेमाल किया। और यहाँ पे इसलिए मैं इसकी इम्पोर्टेंस लाना चाहता हूँ कि इन्होंने ये भी देखा कि ये फॉल्ट का सेंस ऑफ मूवमेंट क्या है, कितना मैग्नीट्यूड इस पे आ सकता है और ग्राउंड एक्सेलरेशन का क्या सिचुएशन हो सकती है। तो आगे बढ़ते हैं इस पे, जो कि प्रॉक्टर एंड गैम्बल का जो था एक रिपोर्ट और उसको तो इन्होंने ये, ये सारी चीज़ें इसमें कंसिडर की गई कि जो कि आपका हम कह लें कि डिप ऑफ the fault क्या है, सेंस ऑफ the fault क्या है, क्या लेंथ है फॉल्ट की और क्या मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आएगा। ये बेसिकली हम लोग का जो ये इनका काम था वो सेस्मिक हजार्ड असेसमेंट का था। तो अगर ये हम लोग लें एक्टिव फॉल्ट, इसका ये थ्री डी इमेज है, तो हमारे पास जो है ये यहाँ पे एक फॉल्ट यहाँ है, दूसरा यहाँ है पिंजौर गार्डन फॉल्ट है, तीसरा यहाँ पे है और चौथा यहाँ पे है। तो ये बहुत ही कम डिस्टेंस में, हार्डली ये पचास किलोमीटर से भी कम डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक का। इसमें हमारे पास जो है ये चार फॉल्ट हैं और ये चारों के चारों एक्टिव हैं फॉल्ट्स। तो लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये चारों एक साथ स्लिप करेंगे, हो भी सकता है स्लिप करें, लेकिन अगर स्लिप करेंगे चारों तो बहुत बड़ा भूकंप इसके लिए चाहिए हमारे पे। तो हमारे पास यहाँ का डेटा है जो कि बताता है कि ये ये फिर से वही है जो कि हम बता रहे थे। तो यहाँ पे हमारे पास जो है ये 1500 के आ, साल में एक अर्थक्वेक है, 1400 से 1500 की एडी में, सॉरी। और पिंजौर गार्डन पे जो था हमारा पुराना एक जो रिसर्च था उसमें हमको एविडेंस मिला था कि ये चार चार हज़ार साल और एक दस हज़ार साल के आसपास एक भूकंप है। लेकिन रीसेंट स्टडीज़ जो हमारी हुई है यहाँ पे, एक पर्चा भी आया है जिसमें हमने देखा कि ये 1400 एडी में यहाँ पे एक बड़ा भूकंप है। तो हमने ये कहा है कि पॉसिबली ये भूकंप जो था काफ़ी बड़ा था और ये इसके साथ भी मैच करता है। तो ये दोनों फॉल्ट जो हैं ये मूव किए थे आपका, ये वाला भी मूव किया और ये मूव किया, इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ हुई होगी और बड़ा भूकंप रहा होगा ये ये हमने बात की है। अब फॉल्ट टोपोग्राफी की बात करते हैं, सरफेस एविडेंस क्या है हमारे पास, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि पिंजौर गार्डन पे हमको क्या दिखा करके। तो ये पिंजौर गार्डन के बारे में है। यहाँ से <clears throat> ये जो पोर्शन हम दिखा रहे हैं ये वाला, ये यहाँ का है, इस पोर्शन का है, और ये फॉल्ट जो है आपका ये काफ़ी लंबे तक जाता है, जो कि बड्डी की भी हम लोग बात कर रहे थे इस तरह का। तो ये जो है ये जो जो आपको दिख रहा है ये पिक्चर में, ये आपका है, ये पुराना मुगल गार्डन है, जिसको अभी जो है पिंजौर गार्डन के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से ये फॉल्ट ट्रेस पास हो रहा है। तो जब ये बनाया गया था, ये जब मुगलों ने ये गार्डन बनाया, तब जो है इनको इस बारे में नहीं पता था कि यहाँ से फॉल्ट जा रहा है। अब प्रश्न यह है कि उस समय नहीं पता था, तो क्या हम लोगों को अभी पता था जब हमने कुछ कंस्ट्रक्शंस किए? तो उत्तर नहीं है, हमें नहीं पता था करके। तो ये बारे, इसके बारे में हम लोग और देखते हैं करके। तो यहाँ पे ये सारे फॉल्ट ट्रेसेस हैं, मतलब जो एरोज मार्क किए हैं ये सारे फॉल्ट ट्रेसेस हैं यहाँ पे, जो कि एक्टिव फॉल्ट हैं और इसके ऊपर जाने अनजाने में कुछ स्ट्रक्चर्स बन चुके हैं ऑलरेडी। तो उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देखेंगे आगे। तो आगे देखते हैं इसमें और क्या है हमारे पास। तो ये पिंजौर गार्डन का गूगल इमेज है और जैसे मैंने कहा कि फॉल्ट यहाँ से पास हो रहा है और ये पोर्शन अप है यहाँ पे और ये डाउन है करके। तो ये इसके बारे में हम लोग आगे देखते हैं कि क्या किया गया। तो ये सैटेलाइट पिक्चर है इसकी और यहाँ पे इस जगह में ये वाले पोर्शन में हम लोगों ने देखा कि एक यहाँ पे पुराने ज़माने का एक होटल जो मतलब स्ट्रक्चर बना था उसको होटल में कन्वर्ट कर दिया गया है करके, और ये भी फॉल्ट स्कार्प के ऊपर ही बैठा है करके। और अगर आगे देखें तो ये काफ़ी गहराई में है और इसका मतलब गहराई यानी इसका एलिवेशन काफ़ी बड़ा है, करीब 10 से 12 मीटर का है। और ये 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 फोटोग्राफ हमने इस तरह का लिया और ये वॉल जो है आपको ये दिख रही है, ये वाली वॉल है।
ये हमारा फोटोग्राफ नहीं, ये पहले लिया गया था। और ये स्कार्प है आपका, ये फॉल्ट स्कार्प है। तो एग्जैक्टली ये जो यहाँ से फॉल्ट लाइन जा रही है, ये फॉल्ट लाइन इसको क्रॉस करती है, मतलब ये वाला जो पोर्शन है इसको क्रॉस करती है। तो ये जो गार्डन बना है ये एग्जैक्टली फॉल्ट लाइन के ऊपर बना है। और ये क्यों बनाया गया था इसका रीज़न था एक करके, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि ये जो है ये आपका अर्थक्वेक एक एविडेंस है और या तो अर्थक्वेक फीचर है अर्थक्वेक से रिलेटेड। ये हमने 2000 में लिया ये फोटोग्राफ, जहाँ पे रोड बन चुकी है और लोग आराम से पास हो रहे हैं, जिन्हें पता नहीं, जिस तरह से मैंने जापान का फोटोग्राफ बताया था आपको। तो ये एक फॉल्ट स्कार्प जो है पिंजौर में है और ये फ्यूचर में मूव करेगा। इसमें इसमें काफ़ी मतलब अगर 1400 का हमारे पास जो इसका वो है कि 1400 एडी में यहाँ पे अर्थक्वेक आया, तो पिछले 600 साल से यहाँ पे कोई भूकंप आया नहीं है, तो इसमें आने की संभावना है बहुत ज़्यादा है करके। तो ये जो गार्डन था इसको बनाया गया था, ये करीब सेवनटीन सेंचुरी में बना था ये करके, ये गार्डन जो है, और ये सेवनटीन सेंचुरी में इसको बनाया था ये सोच के, क्योंकि मुगल्स का जन, जनरली ये रहता था कि वो अपने गार्डन्स के बीच में, अगर आप कश्मीर चले जाएं या आप दिल्ली में कुछ गार्डन्स देख लें, तो वो बीच में एक पानी का बहाव रखते थे जिसको हम लोग चश्मा कहते हैं करके। तो वो वो एलिवेशन चेंज जो है वो नेचुरली यूज़ करना चाह रहे थे, तो उनके पास एक स्टेप मिला हुआ था जो कि फॉल्ट स्कार्प था, तो उन्होंने इसको लेके यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर दिया और यहाँ से आपने पानी लेके ये बीच से बहा दिया करके। तो ये जो है ये स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे फॉल्ट यहाँ से पास हो रहा है और इसको हम लोग अभी जो है वहाँ पे पिंजौर गार्डन में इसको बिग स्टेप कहते हैं करके। तो ये इसका इतिहास है कि ये जो है फॉल्ट यहाँ से पास हो रहा है, लेकिन ये इनको जानते नहीं थे इसके बारे में, लेकिन इन्होंने बना दिया क्योंकि नेचुरल टोपोग्राफी चाहिए थी इनको। तो ये किया। अब जब हमने इसमें ट्रेंच किया, <clears throat> हम दिखाते हैं उसको कि कैसे हमने किया यहाँ पे। और इसके पहले जो हम लोग बात कर लें कि चंडीगढ़ में जो है हमने जो काम किया वो क्या दिख रहा है करके, ये चंडीगढ़ का फॉल्ट स्कार्प दिख रहा है हमारे पास। ये जो फोटोग्राफ है वही इस जगह का है करके। तो यहाँ पे आपके पास जो स्कार्प है, ये ये दो स्कार्प है, स्कार्प एक यहाँ पे है, ये दूसरा वाला छोटा वाला यहाँ पे है करके। तो ये दिखाता है ये मोर देन वन अर्थक्वेक्स में ये हुआ है करके। और इस एरिया में यहाँ से भी एक स्कार्प गुजरता है जो कि अनजाने में इसमें बिल्डिंग बनी है, और ये जो एरिया है वो आपका कैंटोनमेंट एरिया है, और ये फॉल्ट जो है वो यहाँ से पास होता है आपका।
और ये बिल्डिंग जो है ये एग्जैक्टली उसके ऊपर बनी हुई है करके। दूसरा एक स्ट्रक्चर है जो कि इसके ऊपर बना है, फॉल्ट के ऊपर है, ये एक थिएटर है, सूरज थिएटर, वो भी उसके ऊपर बना है करके, जो लोगों को पता ही नहीं है कि यहाँ से फॉल्ट पास हो रहा है करके। तो जो मेरा प्रश्न था कि भाई क्या जो वेल प्लान सिटी हम लोग कह रहे हैं चंडीगढ़ को, क्या वो समझ के समझबूझ से बनाई गई थी या उसको प्लान किया गया था? तो आंसर है नहीं। ये मैंने फोटोग्राफ लिया है जो कि हम लोग फॉल्ट स्कार्प के ऊपर हैं और ये पंचकुला की तरफ मैं देख रहा हूँ जहाँ पे इस तरह का कंस्ट्रक्शन हुआ है। और डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। हम लोग यहीं रुकते हैं। सो तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू सो मच.